प्रिय विद्यार्थियों, आपको मेघदूत पढ़ा रहे हैं। मेघदूत के दो छंद हो गए हैं। तीसरा छंद देखिए, इसको मैं, मैंने पहले ही बताया मेघदूत गीति काव्य है और पूरा मेघदूत आप गीति शैली में इसको गा सकते हैं। इसके सारे छंद गेय हैं, तो मैं इसको गा रही हूँ, आप इसको सीखने का भी प्रयास कर, करिए। तस्य स्थित्वा कथमपि पुरः कौतुकाधान हेतो अन्तर्वाष्पचिरम् अनुचरो राजराज्यस्य दध्यौ। मेघालोके भवति सुखिनो अप्य अन्यथा वृत्तिचेतः। कण्ठाश्लेषप्रणयिनी जने किं पुनर्दूरसंस्थते। एक बार पुनः देखिए। तस्य स्थित्वा कथमपि पुरः कौतुकाधान हेतो अन्तर्वाष्पचिरम् अनुचरो राजराज्यस्य दध्यौ। मेघालोके भवति सुखिनो अप्य अन्यथा वृत्तिचेतः। कण्ठाश्लेषप्रणयिनी जने किं पुनर्दूरसंस्थते। देखिए इसमें महाकवि क्या कह रहे हैं। राज राज्यस्य अनुचरः, यक्षों के राजा, राज राजस्य यानी यक्षों के राजा कुबेर का, अनुचरः सेवक यानी यक्ष, अंतर्वाष्प सन, अंतर्वाष्प सन आंसुओं को भीतर ही रोकता हुआ, सा वह कौतुकाधान हेतु उत्कंठा की उत्पत्ति करने वाले, है ना, तस्य उस मेघ के, पुरः सामने, कथमपि किसी प्रकार से, स्थित्वा खड़े होकर, चिरम देर तक, दध्यौ देखा, यानी अपनी प्रियतमा का ध्यान करता रहा ही, क्योंकि मेघालोके मेघ के दिखाई पड़ने पर सुखिना अपि, सुखी व्यक्ति का भी चेतः चित्त हृदय अन्यथा वृत्ति अन्य प्रकार का यानी विकार से युक्त भवती हो जाता है। तो कंठाश्लेष प्रणयिनी, कंठ के आलिंगन करने की अभिलाषा रखने वाले, कंठाश्लेष प्रणयी, कंठ के आलिंगन करके करने की अभिलाषा रखने वाले, गले लगाने की अभिलाषा रखने वाले प्रियजन के दूर संस्थते, दूर संस्थे, दूर रहने पर तो उसका क्या कहना। अब यक्ष प्रीतमा से वियुक्त है और वो बहुत दूर रह रहा है। अब उसके हृदय की जो अन्यथा वृत्ति है उसका चित्रण कवि ने इसमें किया है। कह रहे हैं राज राजस्य अनुचर, यक्षों के राजा कुबेर का अनुचर यानी स्वामी सेवक, अरे स्वामी नहीं सेवक, राजराजस्य अनुचर यक्षों के राजा कुबेर का अनुचर यानी सेवक यक्ष, अनुचर जो नहीं पीछे पीछे गमन करने वाला है उसको कहते हैं अनुचर। तो सेवक या नौकर जिसको सामान्य भाषा में कहते हैं हम, भृत्य कह सकते हैं। अंतर्वास्मसन, आँखों में ही आंसू को रोककर, आंसुओं को क्या हुआ, भीतर भीतर रोककर यानी आंसुओं को आंखों में रोककर। कौतुकाधान हेतु उत्कंठा को उत्पन्न करने वाले यानी उत्कंठा की उत्पत्ति करने वाले, कौतुकाधान हेतु यानी उत्कंठा की, जिज्ञासा की उत्पत्ति करने वाले, तस्य उस मेघ के पुरतः सामने, कथमपि किसी तरह से स्थित्वा खड़े होकर रुककर, चिरम दध्यौ देर तक उस मेघ को देखा। यक्ष के मन में नाना प्रकार की मनोवृत्तियां उत्पन्न हो रही हैं कि हमें क्या करना चाहिए। वो अपनी प्रीतमा से वियुक्त होकर बैठा हुआ है तो उसके मन में जो अंतर्द्वंद हो रहा उसको सोचता हुआ बहुत देर तक मेघ को देखा। कह रहे हैं मेघालोके, मेघ के दिखाई पड़ने पर सुखिना अपि, सुखी व्यक्ति का भी यानी जो अपनी प्रियतमा के साथ रह रहा उसका चित्त, उसका हृदय भी अन्यथा वृत्ति अन्य प्रकार का विकार से युक्त भवती हो जाता है। तो कंठाश्लेष प्रणयी, कंठ के आलिंगन की अभिलाषा रखने वाले अर्थात अपनी प्रियतमा को गला गले लगाने की अभिलाषा रखने वाले प्रियजन के दूर संस्थिते दूर रहने पे तो कहना ही क्या है, यानी उसकी स्थिति कैसी होगी उसको कैसे कहा जाए। अब यहाँ पर आप देखिए मेघ प्लस आलोके, इसमें भी संधि है, दीर्घ संधि है। कौतुक आधान, इसमें भी दीर्घ संधि है। स्थित्वा में अस्था धातु और कत्वा प्रत्यय है। दध्यौ में लिट लकार का प्रयोग किया है महाकवि ने और इसमें अर्थांतर न्यास है, क्योंकि सामान्य कथन का विशेष के द्वारा समर्थन है। दो पंक्तियों में उन्होंने सामान्य कथन को कहा और दो पंक्तियों में विशेष कथन को कह रहे हैं। अर्थांतर न्यास का लक्षण कर क्या है? सामान्य, सामान्यम वा विशेषो वा तद अन्येन समर्थयते यत्तु सो अर्थार्थ न्यासः साधर्मेण इतरेण वा। कहते हैं कि जहाँ सामान्य कथन का विशेष कथन से अथवा विशेष का सामान्य कथन से समर्थन करने पर क्या होता है? अर्थांतर न्यास अलंकार होता है। अब इसमें कह रहे हैं चिरम दध्यौ, देर तक ध्यान करता रहा। यक्ष किसका ध्यान करता रहा? कवि ने स्पष्ट नहीं लिखा है, किंतु अग्रिम पंक्ति में कंठा श्लेष प्रणनी पद का प्रयोग कर कवि ने यह ध्वनित किया है कि जिसका आलिंगन किया जा सकता है उस प्राण प्रिया के विषय में सोचता रहा होगा। अथवा ये भी सोच सकते हैं कि यक्ष ने सोचा होगा कि मेघ को अपना प्रिया विषयक संदेश दें अथवा नहीं। तो यहाँ पर दो पंक्तियों में तो क्या है, यक्ष की विरह दशा का वर्णन है और अंतिम दो पंक्तियों में उसकी चिंता का समर्थन किए जाने से। मैंने कहा ना, ऊपर तो दो पंक्तियों में सामान्य कथन है और नीचे की दो पंक्तियों पंक्तियों में विशेष कथन होने से इसमें अर्थांतर न्यास अलंकार है। अगला श्लोक देखिए। प्रत्यासन्ने नभसि दयिता जीवितालम्बनार्थी जीमूतेन स्वकुशलमयीं हारिष्यन् प्रवृत्तिं स प्रत्यग्रहि कुटजकुसुमैः कल्पितार्घ्यतस्मै प्रीतः प्रीति प्रमुख वचनं स्वागतं व्याजहार। बहुत सुंदर अंतिम पंक्तियों में इस कवि ने सूक्ति का प्रयोग किया है कि प्रसन्न होकर प्रीति प्रमुख वचनों से उसने किसका स्वागत किया, किसका? मेघ का स्वागत किया। किसने? उस यक्ष ने। एक बार इसके छंद को देखिए मैं कैसे गा रही हूँ। प्रत्यासन्ने नभसि दयिता जीवितालम्बनार्थी जीमूतेन स्वकुशलमयीं हारिष्यन् प्रवृत्तिं स प्रत्यग्रहि कुटज कुसुमैः कल्पितार्घ्य तस्मै प्रीतः प्रीति प्रमुख वचनं स्वागतं व्याजहार। देखिए क्या कह रहे हैं महाकवि। नभसी यानी आकाश में स्वर्ण स्वर्ण के सावन मास के प्रत्यासन्ने समीप आने पर, श्रावण मास के प्रत्यासन्ने प्रति प्लस आसन्ने प्रत्यासन्ने यण संधि है। फिर क्या कहते हैं? दयिता जीविता लंबनार्थी। दयिता किसको कहते हैं? प्रियतमा के जीवन की रक्षा चाहने वाले। दयिता जीविता लंबनार्थी, प्रियतमा के जीवन की रक्षा चाहने वाले उस यक्ष ने जीमूतेन मेघ के द्वारा स्वकुशलमयीम अपने कुशल समाचार को भेजने की इच्छा से स्वकुशलमयीम प्रवृत्तिम स्व अपने कुशल समाचार को भेजने की इच्छा से स्वकुशलमयीम प्रवृत्ति स्वकुशलमयीम प्रवृत्तिम हारिश्वन, हारिश्वन मतलब भिजवाने की इच्छा से सह उस यक्ष ने प्रीतः प्रसन्न होकर प्रत्यग्रही प्रति प्रस अग्रही इसमें भी यण संधि है, ताजे नवीन खिले हुए कुटज कुसुमई एक विशेष प्रकार का पर्वतीय फूल होता है जिसको कुटज कहते हैं, तो कुटज के फूल विशेष से कल्पितार्घ्य यानी पूजा विधि करके उसको अर्घ दे करके तस्मై उस मेघ को प्रीति प्रमुख वचनम प्रणय से भरे वचनों से मेघ का क्या किया? स्वागत किया। प्रत्यासन्ने में प्रतिप्लरासेन त प्रत्यय हो गया है, इसमें त प्रत्यय लग क्या बना है प्रत्यासन्ने। और फिर आप इधर देखिए कह रहे हैं हारिष्यन, इसमें ह्री धातु है, क्षत्रिय प्रत्यय लग के बन, बना है हारिष्यन। स्वागतम, सु आंग उपसर्ग पूर्वक गम धातु से भाव में त प्रत्यय होकर स्वागतम बना, और ऐसे सु प्लस आगतम स्वागतम, आपको पता है कि इस उ को व होके स्वागतम बन गया है। व्याजाहार में वी उपसर्ग पूर्व ही धातु से लिट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का है। आप देखेंगे महापुरुष ने, महाकवि ने लिट लकार का बहुत अधिक प्रयोग अपने काव्य में किया है। तो फिर एक बार इसका अर्थ फिर से देखिए। कह रहे हैं कि नभसी यानी श्रावण मास के प्रत्यासन्ने अत्यंत समीप आने पर, फिर क्या कहते हैं, दयिता जीविता लंबनार्थी प्रियतमा के जीवन की रक्षा चाहने वाले चाहने वाले उस यक्ष ने जीमूतेन मेघ के द्वारा स्वकुशलमयीं प्रवृत्तिम हारिष्यन, अपने स्वकुशल अपने कुशल प्रवृत्ति समाचार को हारिष्यन यानी भेजने की इच्छा से अपने कुशल समाचार को भेजने की प्रवृत्ति यानी संदेश को या समाचार को हारिष्यन यानी भेजवाने की इच्छा से सह उस यक्ष ने प्रीतः प्रसन्न होकर प्रत्यग्रही ताजा तोड़े हुए, ताजा खिले हुए कुटज कुसुमई पुष्प विशेषों से कल्पितार्घ्य उसको अर्घ्य अर्पित करके तस्मै उस मेघ को प्रीति प्रमुख वचनम स्वागतम व्याझार प्रणय भरे, प्रीति यानी प्रणय से भरे हुए, प्रेम से भरे हुए, प्रसन्नता से भरे वचनों से स्वागतम व्याझार मेघ का स्वागत किया। श्रावण मास के अत्यंत समीप आ जाने पर प्रिया के प्राण धारण करते रहने की चिंता करने वाले अतः मेघ द्वारा अपना कुशल समाचार प्रेषित करने की इच्छा करते हुए उस यक्ष ने प्रसन्न होकर ताजे खिले फूलों से पूजा करके मेघ के लिए स्वागत वचन कहा। इसीलिए कहते हैं किसी का स्वागत करिए तो मीठे वचनों से कहने चाहिए। कोयल काको देत है, कागा काको लेत, मीठे वचन सुनाए के जग आपन कर लेत। प्रिय वाक्य प्रदानेन सर्वे तुष्यन्तु जन्तवः, तस्मात् तदैव वक्तव्यम वचने का दरिद्रता।
इस प्रकार मीठे वचन पर अनेक सूक्तियाँ हमारे साहित्य में, हिंदी साहित्य हो या चाहे Sanskrit साहित्य हो, कही गई हैं। तो ये इसका लास्ट वाक्य बहुत ही महत्वपूर्ण है और सूक्ति भी है। प्रीता प्र, प्रीता प्रीति प्रमुख वचनम स्वागतम ब्याज हार। जीमूतेन कहते हैं मेघ क्या है? जीवनदायक है और जलदायक भी, अतः वह प्राणियों की रक्षा करता है। मेघ जैसे जीवनदायक से अपना संदेश वहन करवाने की प्रार्थना करना यहाँ पर कवि कर रहा है। और मेघ क्या है? रक्षक होने के कारण पूज्य भी है, अतः यक्ष उसकी पुष्पों से उस मेघ की पूजा करता है। अब नेक्स्ट दिन आपको पढ़ाएंगे।